वैशे भारत को किसी परधान देज भी कहा जाता है वक्त के साथ हुए बदलाओं ने खेती को भी एडवांस मना दिया है अगर किसान भाई चाहे तो वा एक ही फसल में बढ़िया मुनाफा कमा सकते हैं बहुत सारी ऐसी सब्जियां हैं जो कम समय में शांदार मुनाफा दे कर जाती हैं जिनमें से कुछ किसान ऐसी ही सब्जियों की खेती कर लाखो रुपए मुनाफा कमा रहे हैं वहीं जिले के एक हैशे युवा किसान हैं जिन्होंने गाजर, टमाटर, सिम्ला, मिर्च, आदी सब्जियों की खेती कर परतिवर्स लाखो रुपए मुनाफा कमा रहे हैं आज इनकी खेती देख दूसरे किसान भी इनी की तरह खेती की ओर आकरसित हो रहे हैं वहीं बारावंकी जिले के बंकी बलाग, छेतर के शुकलाई गाउं के रहने वाले युवा किसान संदीप ने चार साल पहले सब्जियों की खेती की सुरुवात की थी जिसमें उन्हें अच्छा लाब देखने को मिला आज वा करीब तीन से चार बिगे जमीन पर गाजर टमाटर आदी सब्जियों की खेती कर रहे हैं जिनमें उन्हें परतिवर्स दो से धाई लाग रुपए मुनाफ़ा हो रहा है वहीं सब्जियों की खेती कर रहे युवा किशान संदीप ने बताया पहले हम प्रामपरिक खेती करते थे उसमें हमें कोई फाइदा नहीं हो पाता था फिर हमने सोचा क्यों ना इन सब से हटकर मुनाफ़े वाली खेती की जाए फिर हमें गाजर टमाटर सिमला मिर्चिक की खेती के बारे में जानकारी होई उसके बाद हमने गाजर टमाटर की खेती एक विगह से सुरुआती है जिसमें हमें अच्छा मुनाफ़ा हुआ आज करीब 3-4 विगह जमीन पर गाजर टमाटर की खेती कर रहे हैं इस खेती में जो लागत है करीब 10-12,000 रुपए बिगह आती है क्योंकि इसमें पौधे, बीज, लेवर वा जुताई का खर्च थोड़ा आ जाता है वही मुनाफ़ा करीब एक फसर पर 2-2,500 रुपए तक आराम से हो जाता है क्योंकि इस खेती में लागत कम मुनाफ़ा जादा है, इसलिए मैं अपने किसान भाईयों से कहना चाहता हूँ और खेती के साथ थोड़ी सब्यों की खेती करें और अच्छा लाब कमाएं जिसमें मुझे अच्छा फायदा हुआ जाजर और टमातर की खेती करना हूँ तीन साथ तीन चार लुए में जिसमें लागत 10-12,000 रुपए आती है और मुझे एक फसल पर 2,500,000 रुपए मुनाफ़ा हो जाता है धान यहों के साथ साथ इसमें सब्जी की खेती कुछ करें जिसमें लागत कम है और मुनाफ़ा अच्छा है अच्छा कमाएं जिससे आय दुगनी हो